opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ना है 24 जुलाई 2020 के मोस्ट एक्सपेक्टेड करेंट अफेयर्स। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं अपना आज का पहला प्रश्न। आज का हमारा पहला प्रश्न है, ओडिशा सरकार ने किस लोकप्रिय लोकगीत के नाम पर संबलपुर जिले के बिलुंग गांव का नाम बदल दिया है? तो हाल ही में ओडिशा सरकार ने रंगवती, जो इनका लोकप्रिय लोकगीत है, उसके नाम पर संबलपुर जिले के बिलुंग गांव का नाम रंगवती गांव कर दिया है। अगर बात की जाए रंगवती गीत की, तो इसके जो गीतकार हैं वो हैं मित्र भानु गौतिया। और मित्र भानु गौतिया का जो जन्म है वो आपके बिलुंग गांव में हुआ था, इसी वजह से इस गीत के नाम पर इस गांव का नाम बदल दिया है। अगर बात की जाए रंगवती गीत की, तो पहली बार 1970 में इसे आकाशवाणी पर गाया गया था। इसके बाद इस गीत को कई क्षेत्रीय भाषाओं में परिवर्तित किया गया, जैसे पश्चिम बंगाल की भाषा, झारखंड, बिहार, छत्तीसगढ़ आदि जगह इसको परिवर्तित करके गाया गया। अगर बात की जाए ओरिजिनल रंगवती गीत की, तो इसके जो गीतकार थे वो थे मित्र भानु गौतिया, जबकि इसके जो गायक थे पार्श्व गायक वो थे जितेंद्र हरिपाल तथा कृष्णा पटेल। हाल ही में इस गीत का जो है रिमिक्स लॉन्च किया गया, जिसको लेकर काफ़ी विवाद हुआ था। चलिए देखते हैं हमारा आज का दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, निम्न में से किस मशहूर मंदिर ने आदि महोत्सव जुलाई अगस्त के उपलक्ष्य पर झंडा फहराया? तो हाल ही में मीनाक्षी मंदिर, कौन सा मंदिर? मीनाक्षी मंदिर ने आदि महोत्सव के उपलक्ष्य पर एक झंडा फहराया है। अगर बात की जाए मीनाक्षी मंदिर की, तो यह तमिलनाडु में मदुरै में स्थित है, जबकि इसके देवता, प्रमुख देवता जो हैं वो कि माता पार्वती हैं, जो मीनाक्षी देवी के रूप में विराजमान हैं। मीनाक्षी देवी की जो मूर्ति है वो मछली की आंख वाली देवी के रूप में विराजमान है। अगर बात की जाए मीनाक्षी मंदिर की, तो यह एक भव्य मंदिर है जो कि 45 एकड़ भूमि में फैला है। इसका जो गर्भगृह माना जाता है वो 3500 वर्ष पुराना माना जाता है तथा इसको वर्तमान में विश्व के सात आश्चर्यों में भी शामिल किया गया है, सेवन वंडर्स ऑफ वर्ल्ड। अगर बात की जाए आपके आदि महोत्सव की, तो आदि महोत्सव मनाया जाता है तमिल महीने का जो आदि महीना होता है उसके अठारहवें दिन। कब मनाया जाता है? अठारहवें दिन। मीनाक्षी मंदिर में जो है वो कुल बारह गोपुरम हैं। किसके कितने गोपुरम हैं? बारह गोपुरम हैं। चलिए आगे देखते हैं हमारा आज का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, रिफ्यूजी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट के अनुसार कोरोना महामारी ने दुनिया में कितने लोगों को रहने का ठिकाना छीन लिया है? तो हाल ही में रिफ्यूजी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट सामने आई, जिसमें बताया गया कि कोरोना महामारी के कारण 16 करोड़ लोगों का रहने का ठिकाना छिन गया है। ये 16 करोड़ लोग अप्रवासी के तौर पर यहाँ वहाँ रह रहे थे और कोरोना की वजह से इनके ऊपर से छत हटा ली गई है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है, असम सरकार ने घोषणा की है कि राज्य में हाल ही में आई बाढ़ में किस राष्ट्रीय उद्यान के 108 जानवरों की मौत हो गई है? तो हाल ही में काजीरंगा नेशनल पार्क में कुल 108 जानवरों की मौत बाढ़ की वजह से हो गई है। अगर बात की जाए काजीरंगा नेशनल पार्क की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1905 में। कब हुई थी? 1905 में आरक्षित वन क्षेत्र के तरह नाम से हुई थी, जबकि इसका नाम 1950 में बदलकर काजीरंगा नेशनल पार्क कर दिया गया। इसको वर्ष 2006 में बाघ अभ्यारण्य भी घोषित कर दिया है। काजीरंगा नेशनल पार्क जो है वो एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है, एक सींग वाले गैंडे के लिए। हाल ही में इस काजीरंगा नेशनल पार्क में गोल्डन टाइगर भी देखा गया है। कौन सा? Golden tiger. चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, विश्व सर्प दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो हाल ही में सोलह सोलह जुलाई को विश्व सर्प दिवस मनाया गया है। अगर बात की जाए भारत में तो सबसे ज़्यादा जो विषैला सर्प है वो आपका होता है किंग कोबरा। क्या होता है? King cobra. जबकि इसका अगर वैज्ञानिक नाम कहें तो किंग कोबरा का वैज्ञानिक नाम होता है नाजा नाजा। क्या होता है? नाजा नाजा। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला छठवां प्रश्न क्या है। छठवां प्रश्न है, किस देश के प्रधानमंत्री एलिस फाक फाक ने हाल ही में राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंप दिया है? तो हाल ही में ट्यूनेशिया के प्रधानमंत्री पर जो है वो आपका हितों के टकराव का आरोप लगा था। ऐसा कहा जा रहा था कि ट्यूनेशिया के जो प्रधानमंत्री थे एलिस, उन्होंने एक कचरा निस्तारण कंपनी में भी अपने शेयर लगा रखे हैं। इस वजह से हितों के टकराव के कारण एलिस फाक फाक ने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने हाल ही में किस बीमारी की पहली स्वदेशी वैक्सीन को मंजूरी दी है? तो हाल ही में स्वास्थ्य मंत्रालय ने निमोनिया, कौन सी? निमोनिया की पहली स्वदेशी वैक्सीन को मंजूरी दी है।
इस वैक्सीन को बनाने का काम किया है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया में, इंडिया ने, जो कि पुणे में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? पुणे में। यह जो टीका है वो इंजेक्ट किया जाएगा, यानी इसको देने का जो माध्यम होगा वो क्या होगा? इंजेक्शन होगा। इस वैक्सीन का जो ट्रायल है भारत के अलावा गोम्बिया में भी किया गया था। कहाँ पर किया गया था? भारत के अलावा गोम्बिया में। इस वैक्सीन के अगर नाम की बात की जाए तो इसका नाम रखा गया है न्यूमोकोकल पॉलीस्केराइड कॉन्जुगेट। क्या नाम रखा गया है? न्यूमोकोकल पॉलीस्केराइड कॉन्जुगेट। चलिए आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, पत्रिका द लैंसेट की एक रिपोर्ट के मुताबिक सदी के अंत तक भारत की आबादी घटकर कितनी हो जाएगी? तो लैंसेट पत्रिका के अनुसार भारत की आबादी एक दशमलव जीरो नौ अरब हो जाएगी। कब? सदी के अंत यानी 2100 तक भारत की आबादी घट जाएगी। हालांकि इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि पहले 2048 तक भारत की आबादी बढ़ेगी और यह 1.6 अरब हो जाएगी। इस रिपोर्ट में कुल एक सौ तिरासी देशों का जो पूर्वानुमान है वो जारी किया गया है। तो भारत की आबादी पहले 2048 तक बढ़ने की संभावना बताई गई है, फिर यह घटकर सदी के अंत तक एक दशमलव जीरो नौ अरब पर पहुंच जाएगी। यह जो रिपोर्ट है वो global burden of disease report के तहत जारी की गई है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। आज का हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने बढ़ते कोरोना संकट के कारण 16 जुलाई से 31 जुलाई तक लॉकडाउन लगाने की घोषणा की है? तो हाल ही में बिहार सरकार ने लॉकडाउन को 16 से 31 जुलाई तक बढ़ा दिया था, क्योंकि बिहार में जो है वो कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे थे। अगर बात की जाए वर्तमान समय की तो कुल बीस हजार कोरोना मरीज आपके बिहार में हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का अंतिम प्रश्न क्या है। अंतिम प्रश्न है, किस दिग्गज हॉकी खिलाड़ी को Mohun Bagan life time achievement award से सम्मानित करेगा? तो हाल ही में फुटबॉल खिलाड़ी अशोक कुमार को Mohun Bagan life time achievement award से सम्मानित करेगा। 29 जुलाई को। कब करेगा? 29 जुलाई को मोहन बागान दिवस मनाया जाता है, क्योंकि 1911 में मोहन बागान फुटबॉल क्लब ने आ, सील में आईएफए सील नाम की एक प्रतियोगिता होती थी, उसमें ईस्ट यॉर्कशायर रेजिमेंट को दो एक से हराया था। अगर बात की जाए मोहन बागान की तो मोहन बागान भारत का पहला फुटबॉल क्लब है तथा यह एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब भी माना जाता है। अगर बात की जाए इसकी स्थापना तो स्थापना हुई थी 15 अगस्त अठारह सौ नवासी को। कब? 15 अगस्त अठारह सौ नवासी को। अगर इसकी बात की जाए उपनाम की तो इसका उपनाम है मैरिनर्स। क्या कहा जाता है इसको? मैरिनर्स कहा जाता है। चलिए, तो ये था हमारा आज का करेंट अफेयर्स का सेशन।
23 जुलाई 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे था, भारत का आदर्श राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो भारत का आदर्श राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। और सही उत्तर देने वालों में है आपके मुस्कान बानो, अनुराग यादव, वैष्णवी तिवारी, समीक्षा श्रीवास्तव, विजय कुशवाहा, ब्रजेंद्र सिंह राजपूत, दीक्षा कुशवाहा, अंकिता पटेरिया, ज्योति कश्यप, अजय कुमार मौर्य, अनुभव सिंह राजपूत तथा राघवेंद्र राजपूत। सभी को बहुत बहुत बधाई। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, कुफरी सह्याद्री प्रजाति है। आपको बताना है कुफरी सह्याद्री निम्न में से किस फसल की प्रजाति है? गाजर की, प्याज की, आलू की या फिर अरबी की। आपको अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो ये था आपका 24 जुलाई 2020 का करेंट अफेयर्स का सेशन। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।